नमस्कार दोस्तों, इंडियन पिनल कोड के लेक्चर नमबर आठ में आप सभी का स्वागत है आज के लेक्चर में हम लोग IPC का सेक्षन नमबर 34 देखेंगे जिसका टाइटल है Acts done by several persons in furtherance of a common intention इस section को समझने से पहले मैं आपको एक आसान सा example देना चाहूंगा Example कुछ इस प्रकार से है चार लोग है A, B, C, D ये चारों मिलकर Z का murder करना चाते है इन चारों ने मिलकर एक plan बनाया कि Z का हमें murder करना है इसके बाद में A ने Z की गती विधियों के उपर नज़र रखना चालू कर दिया और एक जगा तैकी कि Z का murder पार्क में करना है जो B था murder के दिन पार्क के बाजू में जो सबसे उची building है वहाँ पर चड़ गया और binacular से देख रहा था कि Z कहा पर जा रहा है जब उनकी सही जगा पर Z पहुँच गया तो B ने C को phone कर दिया कि ये सही जगा है सही वक्त है Z को मार डालो Z को मार दिया C ने और पार्क के बाहर D गाड़ी लेकर खड़ा था C जो था murder कर दिया और D की गाड़ी में बैठकर फरार हो गया अगर Indian Penal Code का Section No.34 नहीं होता तो ये हर कोई इनसान C को छोड़ कर ये कहता कि मैंने तो सिर्फ Z की गतिविदियों के उपर नज़र रखी है मैंने कोई Crime Commit नहीं किया B होता तो B कहता मैंने सिर्फ Skyscraper के उपर चड़कर Z के उपर नज़र रखी है मैंने सिर्फ Binacular से Direction दिया है मैंने तो कोई Crime Commit नहीं किया और D कहेगा कि Murder तो C ने किया है मैंने तो सिर्फ उसे गाड़ी में लिफ्ट दी है लेकिन Murder तो हुआ है और इन लोगोंने Plan कर कर किया है और सजा तो हर एक को मिलनी चाहिए क्योंकि Indian Penal Court का एक Objective है No Crime Should Go Unnoticed और इसी लिए Section 34 का Inclusion किया गया और Section 34 ये कहता है Acts Done By Several Person in Furtherance of Common Intention यानि इन सभी को 302 के तहट यानि Murder के तहट सजा होगी क्योंकि उन सभी ने एक Plan बनाया उस Plan के According काम किया और वो Murder हो इसलिए कोई न कोई ऐसा Act किया जिससे वो Murder होने में आसानी होगी आशा करता हूँ आपको Example से समझ में आया होगा कि Section 34 में क्या है अभी हम लोग इसके Bare Act की जो Wording है उसके उपर नजर डालते हैं Bare Act की Wording कुछ इस प्रकार से Acts Done By Several Persons in Furtherance of a Common Intention When a Criminal Act is done by several persons in furtherance of a common intention of all each of such person is liable for that act in the same manner as if it were done by him alone यानि इस एक्जाम्पल में चारों ने मिलकर प्लैन किया और चारों ने चारों में से C ने Murder को अंजाम किया लेकिन इन तीनों ने यानि C को छोड़कर A, B और D ने कोई ना कोई ऐसा Act कमिट किया है जिससे वो Murder होने में आसानी होगी और इसी लिए Section 34 का चार्ज लगा कर इन चारों को Murder के Offense में सजा होगी ये कहता है Section No.34 Second ingredient is There should be actual participation in committing of a crime A, B, C, D इन चारों ने ऐसा कोई Act किया जिससे उस Murder होने में आसानी होगी यानि A ने Z की गतिविदियों के उपर नज़र रखी B ने जब सही वक्त और सही समय आया सही जगा पर Z आया तो C को इनफार्म कर दिया C ने Actually में Murder कर दिया और D ने C को भगाने में मदद की यानि इन चारों ने Actively Participate किया In Commission of Crime तीसरा Ingredient है There should be a Prior Planning Before the Commission of Act इस Example में Prior Planning होई थी और चौता है Criminal Act was done as per the plan इस Example में Criminal Act जैसा Plan किया गया था उसी तरह से हुआ है So ये थे Section No.34 के चार Ingredients अभी हम लोग इसका Scope और Applicability के बारे में बात करते हैं जिससे आपके जो Doubt होंगे वो भी Clear हो जाएंगे Section 34 is not an offense in itself It is merely a charge which links the co-actors of a crime यानि Section No.34 एक offense नहीं है ये सिर्फ एक charge है जो लगाया जाता है Joint Offenders को एक साथ बांधने के लिए If all the accused involved in crime has committed any act to aid or constitute a crime by a pre-arranged plan Only then Section No.34 is applicable इसी example में अजूम करिये कि E नाम का एक इनसान Crime Scene के आसपास खड़ा था और वो सिर्फ मजे लेने आया था और पुलिस ने जब उस पार्क का जो CCTV फोटेज था वो चेक किया और E को नजदीक पाया तो उन्होंने उससे पूश्ताच की लेकिन पूश्ताच से अगर उनको ये पता चला कि उसका कोई crime नहीं है या फिर कोई intention नहीं है तो उसे Section No.34 के अंडर नहीं चार्ज किया जाएगा क्योंकि उसका ना तो कोई crime का intention है ना उसने crime को assist करने के लिए कोई action किया है अभी हम लोग तीसरा ingredient देखते है it is not necessary to have a physical presence at a crime site to be charged by Section 34 even if a person is sitting on a skyscraper near a crime site with binoculars and giving instruction on a phone call then even he will be charged under Section 34 even though he is not physically present at a crime site तो ये example scope में आए इसलिए मैंने ये example दिया था जो यहाँ पर B है वो पार के बाजो में जो skyscraper था वहाँ पर खड़ा है binocular से देख रहा है कि Z कहाँ पर जा रहा है और Z ने जब सही जगा पर कदम रखा पार्क के अंदर तो B ने phone किया C को और कहा वक्त और जगा सही है तुम murder कर दो तो यहाँ पर B ने direction तो दिया है लेकिन legal technicality के चलते वो छूट ना जाए और इसी लिए ये provision insert किया है चौता ingredient है here act means any act done with criminal intention to aid a crime यहाँ पर आप D के बारे में देखो जब crime खतम हुआ तो D पार के बाहर गाड़ी लेकर खड़ा था और D ने C को भाग जाने में मदद की यहाँ पर D ने कोई action ऐसा मतलब criminal action तो नहीं किया है लेकिन जिस आदमी ने crime किया है उसे भगाने में उसने मदद की है और इसी लिए वो इस crime का एक हिस्सा माना जाएगा यहाँ पर पाचवा ingredient यह है यहाँ पर में आपको सबसे आसान example देना चाहूंगा if a mob lynching kills a man then each person will be charged as per the consequences of their act for example एक इनसान की अगर mob lynching करने जा रहे हैं चार लोग चार लोग का कोई pre-arrange plan नहीं है वो गुसे के अंदर आ गए और उन्होंने उस इनसान को पीटना चालू कर दिया एक इनसान ने लाथ और गुसे से बीटा दूसरे इनसान ने रोड से बीटा तीसरे इनसान ने जो हाथ में मिला यानि अगर पत्थर मिला तो पत्थर से बीटा और चौथे इनसान के पास अगर कोई dangerous हत्यार था उसने मारना चालू कर दिया यानि उस dangerous हत्यार से मारना चालू कर दिया तो हर एक इंसान को उसकी इंजूरी मतलब जो इंजूरी उसने पहुचाई है उसके consequences के हिसाब से चार्ज लगाया जाएगा For example, जिस इंसान ने लाथ और गुसे से मारा है उसके उपर voluntarily causing hurt का चार्ज लगेगा जिस इंसान के पास dangerous हत्यार है और dangerous हत्यार से अगर वो मार रहा है उसके उपर attempt to murder का भी चार्ज लग सकता है और इन चारों का कोई common intention या फिर pre-arranged plan ना होने की वज़ा से इनके उपर section number 34 नहीं बलकि section number 35 लगेगा और जो injury एक इनसान ने पहुचाई है उसके accordingly उसे सजा मिलेगी इसका case law है महभूप शहा वर्सेस एंपरर 31st January 1945 यहाँ पर wording है यानि जो example मैंने अभी आपको दिया चार लोग गुसे के चलते एक साथ आ गए और उन्होंने एक इनसान को मारना चालू कर दिया इन लोगोंने कोई pre-arranged plan नहीं बनाया था और इसी लिए इनके उपर section number 34 नहीं लगेगा महभूप शह वर्सेस एंपरर एक landmark case law है और इसे मैं अगले lecture में आपको detail में समझाओंगा so that's it for today's lecture thank you so much please like share and subscribe to my channel